हम पार्टी के नेता Jitan Ram Manjhi और Santosh suman manjhi नीतीश जी के नेतृत्व में मंत्रिमंडल से बाहर निकल गए और उन्होंने आरोप लगाया कि नीतीश जी हम पार्टी को JDU में विलय कराना चाहते थे और इसके लिए राजनीतिक दबाव था। अब ये बात स्पष्ट हो गई है कि नीतीश जी राजनीतिक भरोसे के काबिल नहीं, राजनीतिक तौर पर यह शातिर शख्सियत है और बिहार के सबसे बड़े पॉलिटिकल फ्रॉड है। इतिहास साक्षी है कि नीतीश जी ने जिस तरीके से लोक जनशक्ति पार्टी को कभी अपनी पार्टी में मर्ज कराने का दबाव दिया था, ऑफर दिया था, यही नहीं उपेंद्र कुशवाहा जी को, उनकी पार्टी को दो-दो बार उन्होंने मर्ज करा लिया और उपेंद्र जी को जिस तरीके से धोखा दिया वो जग जाहिर है। अब तो समय के अंतराल में वीआईपी पार्टी के बारे में भी सुनने को आया है कि JDU में मर्ज कराने का ऑफर था। अब हम पार्टी ने यह आरोप लगाया है। Nitish Kumar जी बिहार की राजनीति के सबसे बड़े शातिर व्यक्ति हैं। समता पार्टी इन्होंने शकुनी चौधरी जी को धोखा देकर हथिया लिया और जनता दल यूनाइटेड जॉर्ज फर्नांडिस जी और शरद यादव जी को धोखा देकर हथिया लिया। अब देखिए कि जिससे इन्होंने काम निकाल लिया तो उसकी राजनीति का अंत भी कर दिया, उसकी राजनीति का पट्टाक्षेप कर दिया। अब नीतीश जी लालू जी की गोद में बैठे हैं, इनसे दलित महादलित चले गए हैं, इनसे जो अन्य वोट बैंक है वो तकलीफ में है। नीतीश जी ने आरक्षण की जिस तरीके से हानि की बिहार में वो जग जाहिर है। National commission for backward classes ने इनकी पोल खोल दी। अब नीतीश जी, अब इनकी राजनीति का पोल खुल गया है। अब ये लालू जी की गोद में बैठकर अब सिर्फ दीवा स्वप्न देख सकते हैं, जब तक कि RJD इनको टॉलरेट करे। वो दिन दूर नहीं जब इनको RJD धकियाकर सरकार से भी बाहर करेगी और आश्रम भेजकर रिटायर करा देगी राजनीति।